चलिए फ्रेंड्स, आज हम सब फाइलम वर्टिब्रेटा या फिर जिसको क्रेनियाटा भी बोलते हैं उसके आगे के डिवीजन को देखने की कोशिश करते हैं। देखिए एक चीज समझिएगा, नॉर्मली आपने जब टैक्सोनॉमिकल हायरार्की को पढ़ा था तो वहां पर किंगडम होता है, फिर फाइलम होता है। फाइलम को किसी क्लास में डिवाइड किया जाता है, क्लास को ऑर्डर में, ऑर्डर को फैमिलीज में, फैमिलीज को जीनस में और अल्टीमेटली स्पीसीज में डिवाइड किया जाता है। लेकिन जब कोई फाइलम अपने आप में, फाइलम में ब्रॉड कैटेगरी ऑफ ऑर्गेनिजम्स होती हैं, तो फिर फाइलम को कुछ अदर पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं। ऐसा ही किसके साथ में हुआ? ऐसा ही हुआ कॉर्डेटा के साथ में। किसके साथ में हुआ? फाइलम कॉर्डेटा के साथ में हुआ, क्योंकि कॉर्डेटा को डायरेक्ट क्लास में डिवाइड कर पाना मुश्किल हो रहा था कि कैरेक्टर्स की वेरिएबिलिटी बहुत देखने को मिल रही थी। तो कॉर्डेटा को पहले किस में डिवाइड किया गया? तीन सब फाइलम्स में, जिसमें आता है यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा और लास्ट क्या है जिन्हें हम वर्टिब्रेटा बोलते हैं। तो कॉर्डेटा को अल्टीमेटली थ्री सब फाइलम्स में डिवाइड किया गया। अब सब फाइलम्स को भी क्लास में नहीं डिवाइड कर पाया गया क्योंकि अभी भी बहुत सारी वेरिएबिलिटी ऑफ कैरेक्टर्स देखने को मिलता है। तो फिर उन्होंने क्या किया, अ, उन्होंने क्या किया, सेक्शंस में डिवाइड कर दिया। किसमें डिवाइड कर दिया? सेक्शंस में डिवाइड कर दिया कि सेक्शन वन इसे हमने Agnatha कहा है और सेक्शन टू जिसे क्या कहा गया, एग्नेथो, जिस सेक्शन टू को Gnathostomata कहा गया। अगर आप समझें कि आखिर हम ऐसा क्यों करते हैं, आपने देखा होगा कई बार कोई, अ, प्रोग्राम कहीं पर ऑर्गेनाइज होना है, ठीक है, वहां पर तीन चार ही पोस्ट रखी गई है, एक अध्यक्ष है, एक उपाध्यक्ष है, एक सचिव है, फिर एक और ऐसा व्यक्ति आ गया जिसको इंपॉर्टेंस, इंपॉर्टेंस देनी थी, जिसमें कहीं ना कहीं कुछ अलग सा था, तो फिर उसके लिए एक और क्रिएट, अ, पोस्ट क्रिएट कर देते हैं, महासचिव, महासचिव के नीचे अपर सचिव, मतलब पचासों पोस्ट बीच बीच में क्रिएट कर देते हैं कि अच्छा ये भी इंपॉर्टेंट है, चलो इसको भी एक पोस्ट पकड़ा देते हैं, छोटी मोटी कुछ काम चलाओ। कुछ वैसा ही यहाँ पर है कि फाइलम के नीचे क्लास ला पाना पॉसिबल नहीं था क्योंकि करेक्टर बहुत ज्यादा थे, तो फाइलम को पहले तो तीन सब फाइलम्स में डिवाइड किया गया, यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा और वर्टिब्रेटा। उसके बाद क्या किया गया, सब फाइलम वर्टिब्रेटा को सेक्शंस में डिवाइड किया गया, जिसमें है एक है Agnatha और दूसरा है Gnatostoma. समझने की कोशिश करते हैं, ए मीन्स हो गया नॉट और Agnatha मीन्स क्या होता है, Agnatha मीन्स होता है जॉ, ठीक है, यानी कि ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनमें क्या नहीं होता, जिनमें जॉ नहीं होता है, उनको हम Agnatha कहते हैं। फिर Gnathostomata का मतलब क्या है, ग्नेथोज मीन्स हो गया जॉ, अभी हम पढ़ ही चुके हैं, यानी कि इन ऑर्गेनिज्म में जॉ होता है। और साथ में स्टोमेटा और आया है, यहां पर स्टोमे, स्टोमेटा या फिर स्टोमा का मतलब किससे है, माउथ से है। किससे है मतलब माउथ से, यानी कि सिंपली हम ये समझ सकते हैं कि जो ऑर्गेनिज्म है उसके माउथ के साथ जॉ की प्रेजेंस होती है। किसकी होती है? माउथ के साथ जॉ होता है। और ये ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं Agnatha जिनमें माउथ के साथ क्या नहीं होता है, जॉ नहीं होता है। कुछ अदर बुक्स में आप देखेंगे तो Gnathostoma भी लिखा होता है। Stoma means mouth, a means not, gnathos means jaw. Mouth के साथ क्या नहीं है? जॉ नहीं है। चलिए हम यहाँ पर थोड़ा सा हमने एक इमेज इंपोर्ट कराई थी आपको समझाने के लिए। जैसे स्कल बना हुआ है और स्कल में माउथ के साथ में ये क्या प्रेजेंट है? ये प्रेजेंट है जॉ। वैसे इसको क्या बोलते हैं? मैंडिबल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मैंडिबल। ये जो लोअर बोन है इसको हम मैंडिबल बोलते हैं। अब यहाँ पे समझिए थोड़ा सा कि ये जॉ प्रेजेंट है। जब हम बोलते हैं या फिर जब हम फूड को मैस्टिकेट कराते हैं, फूड को चबाते हैं, उन सारी कंडीशंस में जॉ ही क्या करता है? मोशन करता है, लोअर पार्ट पूरा मोशन करता है। यानी कि जिनके माउथ के साथ में ये नीचे वाला बोन प्रेजेंट है, ये जॉ प्रेजेंट है और जॉ मूव करता है माउथ के साथ, ये तो माउथ है ना, तो माउथ के साथ अगर जॉ है तो वो ऑर्गेनिज्म Gnathostomata में आएगा। और जिसका माउथ जैसे सपोज सर्कुलर टाइप का है, कुछ ऑर्गेनिज्म है उनका माउथ सर्कुलर टाइप का है, लेकिन उसके माउथ के साथ में जॉ जैसा कोई स्ट्रक्चर नहीं प्रेजेंट है जिससे वो किसी ऑब्जेक्ट को पकड़े या फिर उस चीज को, किसी फूड को प्रॉपर तरीके से मैस्टिकेट कर पाए, ऐसा जॉ कुछ नहीं। जब जॉ लाइक स्ट्रक्चर नहीं प्रेजेंट होता है, माउथ सर्कुलर टाइप का होता है, तो फिर उसको हम किस में रख देते हैं? Agnatha में रख देते हैं। A means not, gnathos means jaw, यानी कि जॉ नहीं है। मुझे समझ में आ गया होगा, सॉरी आपको समझ में आ गया होगा कि हम क्या बात कहना चाह रहे थे। चलिए, यानी कि जॉ है तो वो Gnatostoma में आएंगे, Gnathostomata में आएंगे, और जॉ नहीं है तो वो Agnatha में आएंगे। चलिए इनमें कुछ यूनिक कैरेक्टर्स मिलते हैं, थोड़ा सा उनको देख लेते हैं। सबसे पहली चीज क्या है, नंबर एक, इसमें Agnatha में वर्टिब्रल कॉलम पुअरली डेवलप्ड होती है, ठीक है ना। वर्टिब्रल कॉलम या फिर हम कह दें वर्टिब्री, यानी कि जो बैक बोन होती है वो पुअरली डेवलप्ड होती है, प्रॉपर डेवलप्ड नहीं होती है। और यहां पर क्या होता है, जो वर्टिब्री होती है या फिर जो बैक बोन होती है वो वेल डेवलप्ड होती है। कैसी होती है? वेल डेवलप्ड होती है। सेकेंड पॉइंट जो अपने आप इंपॉर्टेंट है, यहां पर क्या होता है, ये जो Agnatha है ना, यहां पर पेयर्ड अपेंडेजेस नहीं होते हैं। पहले भी मैंने पढ़ाया होगा पेयर्ड अपेंडेजेस का मतलब क्या होता है। जैसे हम लोग हैं, हमें हाथ हैं, हाथों को क्या बोलते हैं? फोर लिम्स बोलते हैं। ये अपेंडेजेस हैं, तो फोर लिम्स कैसे होते हैं? पेयर्ड। हमारे दो हाथ हैं ना, पेयर में है। ऐसे ही लेग्स जिनको हाइंड लिम्स बोलते हैं, ये भी पेयर्ड कंडीशन में होते हैं। बट इन ऑर्गेनिज्म में कैसे होते हैं, जो अपेंडेजेस होते हैं वो पेयर्ड नहीं होते हैं। तो हम लिख सकते हैं अपेंडेजेस, अपेंडेजेस not paired. कैसे नहीं होते हैं? पेयर्ड नहीं होते हैं अपेंडेजेस इनमें। यहां पर कंडीशन क्या देखने को मिलती है आगे कि अपेंडेजेस कैसे होते हैं, पेयर्ड होते हैं। तो यहां पर हम लिख सकते हैं पेयर्ड अपेंडेजेस। क्लियर है ना? एक चीज और हम बता दें, नेक्स्ट में हम समझ लेते हैं कि जो नॉस्ट्रिल होता है, नॉस्ट्रिल, जैसे हम लोग हैं, हम लोग किस में आते हैं? Gnathostomata में आते हैं। तो हम लोगों में नॉस्ट्रिल्स कैसे होते हैं? नॉस्ट्रिल्स पेयर्ड होते हैं। नॉस्ट्रिल्स पेयर्ड। अब आप कहेंगे सर ये नॉस्ट्रिल्स क्या होते हैं? नॉस्ट्रिल्स का मतलब ये है कि जो नेजल ओपनिंग होती है, आपके लिप्स के ऊपर आपकी नोज है, ठीक है ना। ये सपोज ये किसी पर्सन की हम यहाँ पे एक नॉर्मल नोज ड्रॉ करने की कोशिश कर रहे हैं, तो नोज पर दो ओपनिंग होती है, एक इधर ओपनिंग होती है, एक इधर ओपनिंग होती है। इन दोनों ओपनिंग से क्या होता है, एयर एंटर करती है और आपके लंग्स तक जाती है। तो कितने, ये क्या है, इनको नॉस्ट्रिल्स या फिर एक्सटर्नल नेयर्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? नॉस्ट्रिल्स या फिर एक्सटर्नल नेयर्स। बात समझ में आई? मतलब नॉस्ट्रिल्स होते हैं यहां पर पेयर्ड, कहां पर? Gnathostomata में, क्योंकि हम तो Gnathostomata में आते हैं। लेकिन Agnatha में क्या होता है, सिंगल ही नॉस्ट्रिल होता है। कितने होते हैं? सिंगल नॉस्ट्रिल की ही प्रेजेंस होती है, सिंगल नॉस्ट्रिल होता है। एक करेक्टर और है थोड़ा सा इंपॉर्टेंट कि जब आप ईयर के स्ट्रक्चर को पढ़ते होंगे तो जितने भी Gnathostomata में आते हैं, Gnathostomata में कौन कौन आता है, चलिए इस चीज को तो हम अभी बिल्कुल लास्ट में देख लेंगे, लेकिन पहले ह्यूमन आता है, आपको तो पता ही है। और ह्यूमन के जब ईयर के स्ट्रक्चर को आप पढ़ेंगे तो ईयर के अंदर जो हेयरिंग ऑर्गन होता है पूरा का पूरा, वहां पर एक पार्ट होता है, इंटरनल ईयर में एक पार्ट होता है सेमी सर्कुलर कैनाल्स। क्या होती हैं? Semi circular canals. तो ईयर के अंदर Gnathostomata में थ्री सेमी सर्कुलर कैनाल्स होती हैं, थ्री सेमी सर्कुलर कैनाल्स होती हैं। वहीं जब हम बात करते हैं किसकी, Agnatha की, यहां पर वन या फिर टू सेमी सर्कुलर कैनाल्स होती हैं, वन या फिर टू सेमी सर्कुलर कैनाल्स। तो ये कुछ मेजर डिफरेंसेस होते हैं Agnatha में और Gnathostomata में। अब देखिए, मतलब फाइलम के बाद डायरेक्ट क्लास नहीं बनाया गया, फाइलम के बाद पहले किसको बनाया गया, फाइलम के बाद पहले ड्रॉ किया इन्होंने, सब फाइलम में डिवाइड किया। सब फाइलम के बाद भी क्लास बनाना पॉसिबल नहीं हो पा रहा था क्योंकि कैरेक्टर बहुत ज्यादा थे, तो इन्होंने फिर क्या बनाया, सेक्शंस बनाए। सेक्शंस के बाद फिर क्या बनाया, फिर बनाया है क्लास को। तो जब आप ये ग्नेथो, Agnatha को या फिर एग्नेथोस्टोमेटा को पढ़ेंगे तो उसमें दो क्लासेस आती हैं। एक क्लास आती है ऑस्ट्रेकोडर्मी, क्या आती है, ऑस्ट्रेकोडर्मी, ऑस्ट्रेकोडर्मी। और एक दूसरी क्लास आती है सेकेंड क्लास, जिसे हम बोलते हैं साइक्लोस्टोमेटा। क्या बोलते हैं? साइक्लोस्टोमेटा। बाद में डिटेल में पढ़ाएंगे। ऑस्ट्रेकोडर्मी में वो एग्नेथ, Agnatha आते हैं जो एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, जो आज की डेट में बिल्कुल मिलते नहीं हैं, जिनके जो खत्म हो चुके हैं ऑर्गेनिज्म, ठीक है। साइक्लोस्टोमेटा में वो आते हैं, साइक्लोज मीन्स होता है सर्कुलर और स्टोमा मीन्स होता है माउथ, यानी कि ऐसे एग्नेथोस जिनका माउथ सर्कुलर होता है, राउंडेड होता है, ये लिविंग फॉर्म में मिलते हैं। पेट्रोमाइजोन वगैरह इसके एग्जाम्पल हम आगे इसको पढ़ाएंगे।
फिर आता है सेक्शन टू Gnathostomata. Gnathostomata को बच्चों जब आप डिटेल में पढ़ने की कोशिश करेंगे तो इसमें समझ में आएगा आपको कि इनका अभी भी काम नहीं चल रहा था सीधे क्लास बनाने से, करेक्टर ज्यादा मिल रहे थे। इन्होंने दो सुपर क्लासेस बनाई। क्या बनाई? दो सुपर क्लासेस, ठीक है ना। एक तो सुपर क्लास वन बनाई, सुपर क्लास वन में आ गया पिसीज, पिसीज में सारी फिश को रखा गया। और उसके बाद एक और सुपर क्लास बनाई जिसका नाम था टेट्रापोडा। टेट्रापोडा में क्या किया गया? Tetra means four, podos means feet, जिनमें फोर फीट वाली कंडीशन मिलती है, यानी कि टू फोर लिम्स और टू हाइंड लिम्स मिलते हैं, ठीक है ना, उनको इसमें रखा गया। तो टेट्रापोडा में फिर क्या हुआ? टेट्रापोडा में को क्या क्या आ गया? एम्फीबियंस आ गए, रेप्टाइल्स आ गए, बर्ड्स आ गए और मैमल्स आ गए, ठीक है ना। तो ये चीजें हैं, यानी कि अब आप सिंपली समझ सकते हैं कि जो करेक्टर आपको यहाँ पर Gnathostomata में बताए गए हैं, यानी कि जिनमें जॉ प्रेजेंट होता है, उन ऑर्गेनिज्म में जो करेक्टर्स बताए गए हैं Gnathostomata में, वो कहाँ कॉमन है? वो एम्फीबियंस, रेप्टाइल्स, बर्ड और मैमल्स में कॉमन है। और जो करेक्टर किसमें बताए गए हैं, Agnatha में बताए गए हैं, वो करेक्टर मेनली साइक्लोस्टोमेटा में आने वाली जो फिशेज हैं, जैसे हेग फिश हो गया, ठीक है, ये सारे साइक्लोस्टोमेटा में आते हैं। इनको फिर आगे की क्लास में हम डिटेल में पढ़ाएंगे। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।